नमस्ते, amita.shankar kitchen में आपका स्वागत है। मैं अमिता आज आपके लिए लेके आई हूँ vada Pav. ये देखिए vada Pav मैं बनाई हूँ। Vada Pav banane ke liye पाव, बड़ा, हरी चटनी और ये सूखी चटनी और दो हरी मिर्च ये चाहिए होगा। तो सबसे पहले हम सूखी चटनी बना लेंगे। तो सूखी चटनी बनाने के लिए मैं इसमें एक चम्मच के करीब सरसों का तेल डाल रही हूँ फ्राई पैन में। आप चाहे तो कढ़ाई में भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से एक चुटकी के hing डालूँगी मैं इसमें। जब ये गर्म हो जाए तब मैं इसमें एक चुटकी भर जीरा डालूँगी, साबुत जीरा डालें। इस तरह से जब जीरा पक जाएगा तब इसमें हम डालेंगे, ये देखिए जीरा पकने के बाद हम इसमें डाल देंगे मूंगफली, जो कि हमने छिलके इसके निकाल लिए हैं। इस तरह से इसके छिलके निकाल लें पहले हल्की रोस्ट करके, और इसमें हम अच्छी तरह से तेल के साथ इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। तो इस तरह से हम तेल के साथ रोस्ट करने के बाद हम इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद हम इसे एक सूखी चटनी बनाएंगे। तो इसे मिक्सी जार में डाल के इस तरह से डालें मिक्सी जार में। अब ये मैंने जीरे से जो तड़का लगाया था मूंगफली का, ये वो, और इसमें मैं नमक, aamchur और ये kasmiri Lal mirch डाल रही हूँ, क्योंकि उतना तीखा हमें चाहिए नहीं। आपको तीखा चाहिए तो आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो इसे और इसे मिक्सी में पीस लें। तो इस तरह से पीस लेने के बाद ये हमारी सूखी चटनी तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए हमारी सूखी चटनी तैयार है। तो इस तरह से हम सूखी चटनी बना लेंगे। तो अब चाहिए हमारी सूखी चटनी तो बन गई है। अब मैं हरी धनिया की चटनी बना रही हूँ, बना लेती हूँ। तो मैंने पहले भी हरी धनिया की चटनी बहुत सारे बनाए थे, फिर भी मैं फिर से बनाती थी। मैं ये हरी धनिया ले रही हूँ और दो हरी मिर्च ले रही हूँ, नमक और अदरक, और आपको लहसुन डाल सकते हैं। मैं लहसुन नहीं डाल रही हूँ तो लहसुन डाल लें। ये आधा नींबू डाल रही हूँ, एक चम्मच के करीब नींबू का रस और एक चम्मच के करीब सरसों का तेल। इस तरह से हम सारा डाल के इसे मिक्सी जार में पीस लेंगे। तो इस तरह से हमारी हरी चटनी तैयार हो गई। तो ये हरी चटनी भी हमारी तैयार हो गई, ये देखिए इस तरह से। तो हरी चटनी के बाद अब हम बनाएंगे, इसे एक बर्तन निकाल लें। तो हरी चटनी बनाने के बाद अब मैं पकौड़े के लिए इसमें पहले बेसन घोल लेती हूँ, ताकि बेसन थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, घुल जाए, क्रिस्पी हो जाए। तो इसे मैं, मैं चार से छः चम्मच के करीब मैं बेसन ले रही हूँ। बेसन कोई भी आप ले सकते हैं जो आपके पास हो, मोटी पतली कोई मतलब नहीं है। तो इस तरह से हम चार से छः चम्मच के करीब बेसन लेंगे और इसमें कुछ मसाले और नमक हम ऐड करेंगे। तो इस तरह से मैं थोड़ी सी नमक टेस्ट के अनुसार डाल रही हूँ, नमक कम डालें क्योंकि हमारे बोंडे में भी नमक होंगे तो नमक हम कम डालेंगे इसमें। तो थोड़ी सी नमक, Haldi, Jira powder, लाल मिर्च पाउडर, kali mirch powder और थोड़ी सी हम इसमें Beking soda डालेंगे, या Beking soda नहीं है तो आप इसमें चावल के पाउडर डाल सकते हैं। और थोड़ी सी एक चुटकी hing डालेंगे। इस तरह से सारा को हम मिक्स करके एक घोल तैयार करेंगे। तो इस तरह से हम मिक्स कर लेंगे और पानी से इसमें एक घोल तैयार कर लेंगे इसका। तो इस तरह से पानी डाल के घोल तैयार कर लें ताकि थोड़ी देर बाद ये सेट हो जाएगा। उसके बाद हम पकौड़े बनाएंगे इसके। तो इस तरह से घोल बना लें। तो ये घोल बनाने के बाद देखिए इस तरह से घोल बना लें कि थोड़ी देर बाद ये थिक हो सकते हैं। तो इसे हम सेट करने के लिए रख दें। मैं अब हम इसमें अब बोंडे के लिए मैं इसमें चोखा बड़ा बनाने के लिए। इसमें अब चोखा बनाऊँगी। चोखा बनाने के लिए ये देखिए स्टफिंग, तो मैं दो चम्मच के करीब ऑयल डाल रही हूँ, थोड़ी सी जीरा आधा चम्मच के करीब, दो हरी मिर्च डाल रही हूँ, अदरक डालें थोड़ी सी। इस तरह से हम मसाले भी थोड़ी सी डाल लेते हैं। ये मैं हल्दी डाल रही हूँ, हल्दी को तेल में डालें ताकि कच्चापन ना रहे। तो इस तरह से हम हल्दी को तेल में डालेंगे। और ये मैं उबले आलू ले रही हूँ, छः से आठ के करीब मैं आलू ले रही हूँ, आधा के जी के आलू के करीब में है ये। तो इस तरह से हम आलू को ऑयल में इस तरह से मैश करते हुए मिक्स करेंगे। ये आप चाहे तो कद्दूकस कर सकते हैं, पर चोखा में तो इतना हो जाएगा, तो इसे मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। इस तरह से हम चोखा को इसमें मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से सारे को आलू को मिक्स करके थोड़ी देर भूने। भूनने के बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ी सी हरा धनिया और ये टेस्ट के अनुसार नमक डालें इसमें और थोड़ी सी हरा धनिया मिक्स करें। इसे मिक्स करके थोड़ा मिलाते हुए अच्छी तरह से चोखा तैयार कर लेंगे इसका। तो इस तरह से आलू तैयार है हमारा। इसे हरा धनिया मिक्स कर लें, अपने हिसाब से कम ज़्यादा हरा धनिया कर सकते हैं। अभी चोखा को हम ठंडाने के लिए दे देंगे ताकि हमारे बॉन्ड बने बनेंगे। तो इस तरह से हम इसे ठंडा होने दे देंगे। ये ठंडा हो चुका है। अब इसमें जितने आपको बनाने हैं उतने हाथों से इस तरह से गोल शेप, राउंड शेप का बना लें, बॉल की जैसा। तो इस तरह हाथों से गोल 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 बना लें जितने आपको बनाने हैं। मैं यहाँ चार बना रही हूँ। तो इस तरह से, तो ये इस तरह से हम चार छः बना लिए हैं। इस तरह से बनाने के बाद ये मैं बेसन जो घोल के रखी थी, ये देखिए सेट हो गया तब तक। अब इसमें मैं ये गोल आलू के बॉल जो बनाई थी उसे मैं इसे डिप करके अब तलूँगी। ये तेल मेरा गर्म हो चुका है तब तक मीडियम फ्लेम में मैंने इसे गर्म किया है। तो इस तरह से हम अंडे को डालेंगे, आलू को बेसन के घोल में डाल के, और ये हमारा इसे पलटते हुए हम इसे, ये तैयार हो चुका है अब। तो इस तरह से हम अब दूसरी भी डालेंगे इसमें। इस तरह से दूसरी डालें आप। इसी तरह से आप जितने बनाने हैं आपको डाल के बना सकते हैं। इसी तरह से डिप कर कर के आप बना सकते हैं। अब इसे पलट के हम पकाएंगे। धीमी मीडियम आंच में हम इसे बनाएंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं बनाएंगे, नहीं तो जल जाएगा, हमारा क्रिस्पी भी नहीं होगा। तो इस तरह से ये तैयार हो चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे। तो ये हम निकाल लिए हैं। ये मैं चार बनाई हूँ। आप चाहे तो वैसे भी ये आलू के पकौड़े जैसे खा सकते हैं इसे आप, अगर मन कर रहा है तो। अब हम इसे अब तैयार करेंगे वड़ा पाव। तो vada Pav banane ke liye हमें पाव को सेकने की ज़रूरत नहीं है, बस मैं ये पाव ले रही हूँ। तो इस तरह से पाव को कटिंग कर लें। ये देखिए इस तरह से पाव को हम अलग कर लेंगे और पाव को इस तरह से कटिंग करके बीच से कट करें, आधा कट करें, इसे पूरा कटिंग ना करें। तो इस तरह से हम आधा कट करेंगे इसे ताकि आधा उसमें चिपका हुआ रहेगा। तो इस तरह से हम अब वन साइड मैं इसमें लगाऊंगी मूंगफली की जो चटनी बनाई थी, सूखी चटनी, आधा साइड मैं इसे लगाऊंगी और एक साइड हरी चटनी लगाऊंगी। तो इस तरह से हम एक साइड ये लगाएंगे सूखी चटनी, एक तरफ एक तरफ हरी चटनी लगाएंगे। और हमारा वीडियो आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करें और बेल का घंटा भी ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरी कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पास पहुंचे। और हमारी रेसिपी कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर हमें बताएं। अच्छी लगती है तो भी बता सकते हैं और बुरी लगती है तो भी बता सकते हैं। तो और हमारा फेसबुक में देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो करें हमें और हमारी रेसिपी कैसी लगती है शेयर भी करें कैसी लग रही है। तो इस तरह से हम दोनों साइड चटनी को लगा देंगे। ये हमने जो बड़ा बनाया है ये इसमें इस तरह से हम डालेंगे, इस तरह से हम रख देंगे। तो इसी तरह से हम दूसरी भी बना लेंगे। इस तरह से आपको जितनी बनानी है इस तरह से हम बनाएंगे। ये दूसरी में भी इस तरह से चटनी रखें, एक साइड हरी चटनी और एक साइड सूखी चटनी। इस तरह से सूखी चटनी हम रखेंगे इसमें। इस तरह रखते हुए हम इसे दबा देंगे अच्छी तरह से। और दो हरी दो हरी मिर्च मैं फ्राई करके रखी हूँ। अगर आपको हरी मिर्च खाना है तो आप हरी मिर्च खा सकते हैं। तो इस तरह से हम इसे सेट करेंगे। और ये हमने सर्व किया है, देखिए प्लेट में रखें या चटनी इतनी ज़्यादा चटनी है तो कम चटनी का है। ये रेडी हो चुका है हमारा vada Pav. खाइए और एंजॉय कीजिए। Thank you watching my video. Bye, take.